नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे कंप्यूटर desktop pc को रिपेयर किया जाता है। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे gaming pc आपको दिख रहा है। तो gaming pc में एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है तो चलिए पहले आपको दिखा देते हैं। तो इसको ऑन करते हैं और देखिए दोस्तों मॉनिटर भी लगा हुआ है, मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है। तो ग्राफिक्स कार्ड के साथ इसका जो मॉनिटर है, ये वाला जो मॉनिटर है, मॉनिटर यहाँ पे लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। लेकिन आप अगर यहाँ यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे तो प्रोसेसर का जो पंखा है वो घूम रहा है और सही से सब कुछ मतलब एस एम पी एस वगैरह सब कुछ चल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है डिस्प्ले आ नहीं रहा है। तो इसका एक्चुअली रीज़न क्या है, कैसे हम इसको रिपेयर कर सकते हैं, वही हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। तो पूरा वीडियो दिखेगा दोस्तों, तभी आपको पता चलेगा कि कैसे step by step troubleshoot करना है और आपको पीसी को रिपेयर करना है। तो दोस्तों मैंने दो तीन दिन पहले एक पोल डाला था जिसमें आप लोगों से पूछा था कि आपको कौन सा वीडियो मतलब ज़्यादा अच्छा लगता है, आपको चाहिए। तो Computer Hardware वाला वीडियो में ज़्यादा लाइक मिला था, तो इसीलिए ये वाला वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो पूरा वीडियो देखिए और देख लीजिए मतलब कैसे आप मतलब step by step troubleshoot करके आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना, ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट तो हो गया है, लेकिन देखिए कीबोर्ड मैंने लगा हुआ है, कीबोर्ड में इसका जो नेम लॉक ऑन ऑफ नहीं हो रहा है। तो दोस्तों फास्ट आप कैसे चेक करेंगे आपका पीसी सही से चल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे दो तीन रीज़न हो सकता है, यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो दो तीन रीज़न क्या क्या है। पहले तो आपका जो रैम है, रैम आपका ख़राब हो सकता है। दूसरा देखिए यहाँ पे डिस्प्ले में ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है, तो ग्राफिक्स कार्ड भी आपका ख़राब हो सकता है, उसके वजह से मतलब आपका डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो आपका अगर कंप्यूटर सही से चल रहा है, डिस्प्ले नहीं आ रहा है, तो आपको कीबोर्ड में चेक करना है कि कीबोर्ड का जो नेम लॉक है वो ऑन ऑफ हो रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे कोई भी लाइट नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, इस ये वाला जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, मतलब डिस्प्ले आउटपुट अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ। तो इसमें कुछ प्रॉब्लम तो है, तो वही हम देखेंगे अभी क्या प्रॉब्लम है। तो आपसे निवेदन है आप पूरा वीडियो देखिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा। तो इसको चलिए ऑफ कर देते हैं और इसको खोलना पड़ेगा। तो मैं कैमरा को नज़दीक में ले लेता हूँ।
तो यहाँ से आपको सब कुछ दिख पाएंगे आप कि कैसे मैं क्या कर रहा हूँ। तो चलिए पहले इस ग्लास को खोल लेते हैं। तो ग्लास को मैं साइड में रख देता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे देखिए एक ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है और रैम भी लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, पहले रैम दोनों दो रैम यहाँ पे इंस्टॉल है, तो हो सकता है किसी रैम में मतलब प्रॉब्लम आ रहा है, इसलिए डिस्प्ले वगैरह नहीं आ रहा है। तो डिस्प्ले का मेन रीज़न मतलब सिक्सटी परसेंट रैम ही होता है। तो रैम को आपको पहले चेक करना है, तो और इसको क्लीन भी करना है। तो हम क्लीन भी करेंगे और फिर से देखेंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपके पास एक इरेज़र होना चाहिए, इरेज़र एक ले लीजिए और रैम को सही से क्लीन कीजिए। तो मैं यहाँ पे मैं दोस्तों आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि आपको क्या-क्या करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, दो रैम यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इसको थोड़ा सा क्लीन करूँगा इरेज़र से, क्योंकि दोस्तों इसमें रैश पड़, पड़ जाने से मतलब आपका कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होगा। रैम तो सही है, लेकिन रैश अगर यहाँ पे जम गया है तो आपका कंप्यूटर जो है स्टार्ट नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, एक एक करके चेक करेंगे। मतलब एक रैम यहाँ पे इंस्टॉल करके पीसी को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद दूसरा लगाएंगे, तभी आपको पता चलेगा। इसमें से कोई भी रैम अगर आपका ख़राब होगा तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। तो चलिए इसको लगाते हैं पहले। तो देखिए रैम इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, पीसी को स्टार्ट करेंगे।
देखिए स्टार्ट हो चुका है। अभी कीबोर्ड के ऊपर नज़र डालिए, यहाँ पे अगर स्टार्ट हो गया कंप्यूटर तो यहाँ पे आपका नेम लॉक ऑन ऑफ होगा। भले ही आपका डिस्प्ले ना आया हो, लेकिन आप यहाँ से ही आप समझ सकते हैं कि आपका कंप्यूटर जो है स्टार्ट हो चुका है। क्योंकि मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि डिस्प्ले ना आने से भी मतलब कंप्यूटर कैसे ऑन हो रहा है, तो क्या कि, क्या रीज़न है इसका भी मैं बता दूंगा आपको। देखिए यहाँ पे कोई भी लाइट वगैरह नहीं जल रहा है, नेम लॉक का कोई भी लाइट वगैरह नहीं जल रहा है। इसका मतलब यही है कंप्यूटर अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ दोस्तों। और डिस्प्ले आपका आउटपुट सेक्शन है, तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी तो क्या करना है, अभी इसको फिर से ऑफ करेंगे और ये वाला जो रैम है इसको खोलना है, दूसरा जो रैम है उसको लगा के चेक करना है। तो दोस्तों ये तो नहीं हो सकता कि दोनों का दोनों रैम आपका ख़राब हो चुका है, ऐसा हो नहीं सकता। एक रैम आपका काम करना बंद कर सकता है, लेकिन दो रैम एक साथ ख़राब नहीं होता। तो देखिए दूसरा रैम मैंने लगा दिया, अभी फिर से इसको स्टार्ट करके देखेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई भी लाइट वगैरह नहीं आ रहा है, इसका मतलब सब कुछ चल तो रहा है, मतलब CPU फैन वगैरह सब कुछ चल रहा है, ग्राफिक्स कार्ड भी चल रहा है, यहाँ पे पंखा भी घूम रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो दोस्तों एक बात तो कंफर्म हो चुका है कि आपका जो रैम है, दोनों का दोनों रैम है, रैम तो सही है, क्योंकि रैम के वजह से आपका अगर डिस्प्ले नहीं आ रहा था तो क्लीन करने के बाद आप अगर लगाओगे तो आपका डिस्प्ले चला आएगा। तो रैम हमारा सही से काम कर रहा है, तो कंफर्म हो चुका है। तो दोस्तों कंप्यूटर में क्या होता है, एक एक करके आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है, तभी आपको समझ में आएगा कि कौन सा पार्ट्स एक्चुअली ख़राब हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए मदरबोर्ड में एक आउटपुट सेक्शन होता है वीजीए का, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आउटपुट सेक्शन में मतलब वीजीए आउटपुट यहाँ पे मेन बोर्ड में रहता है, और आपने अगर ग्राफिक्स कार्ड लगाया है तो वहाँ पे भी आपको देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे भी एक वीजीए आपको देखने को मिल रहा है, जिसमें आप ग्राफिक्स कार्ड लगा लगा के मतलब आप अगर यूज़ कर रहे हो तो ग्राफिक्स कार्ड लगाने के बाद ही आपका जो मेन बोर्ड का जो ग्राफिक्स है मतलब आउटपुट सेक्शन है वो बंद हो जाता है, क्योंकि आपने ग्राफिक्स कार्ड लगाया हुआ है। तो हो सकता है, मैं श्योर तो नहीं हूँ, ग्राफिक्स कार्ड भी ख़राब हो सकता है। तो आपको क्या करना है, आपका अगर जो प्रोसेसर है वो ऑनबोर्ड ग्राफिक्स है, मतलब प्रोसेसर में ग्राफिक्स लगा हुआ है, तो आप इसको निकाल के एक बार चेक कर लीजिए। अगर नहीं है, आपके प्रोसेसर में ग्राफिक्स नहीं है, तो आपको दूसरा एक ग्राफिक्स कार्ड लगा के आपको चेक करना पड़ेगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ग्राफिक्स कार्ड के वजह से भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक बात आता है कि ग्राफिक्स कार्ड आपका अगर ख़राब होगा तो आपका आउटपुट सेक्शन जो है डिस्प्ले आपको नहीं देगा, लेकिन यहाँ पे जो कीबोर्ड का लाइट है वो तो आपको जलेगा, मतलब ये, ये वाला ऑन ऑफ होगा। लेकिन किसी किसी टाइम में ऐसा होता है कि आपके सिस्टम में हार्डवेयर मतलब बड़ा सा ग्राफिक्स कार्ड हार्डवेयर लगा हुआ है, तो उसके वजह से भी मतलब पूरा सिस्टम को आप, आपका जो सिस्टम है वो डाउन हो जाता है। तो आपको से यही सही है कि आप ग्राफिक्स कार्ड खोल लीजिए, खोल के एक बार चेक कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड खोल दूंगा। तो आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, आपके प्रोसेसर में अगर ग्राफिक्स है तभी आपको ग्राफिक्स कार्ड खोलना है, नहीं तो आपको डिस्प्ले नहीं आएगा। तो प्रोसेसर में अगर ग्राफिक्स नहीं है तो आपको दूसरा कोई ग्राफिक्स कार्ड लगा के आपको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो प्रोसेसर लगा हुआ है दोस्तों, इंटेल का जो फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर है, तो इसमें ग्राफिक्स है, जो प्रोसेसर में इनबिल्ट ग्राफिक्स है। तो मैं मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो ग्राफिक्स कार्ड है उसको निकाल दूंगा। तो इसके वजह से मतलब ग्राफिक्स नहीं रुकेगा, इस ऑनबोर्ड ग्राफिक्स यहाँ पे मिल मिल रहा है, मतलब प्रोसेसर में ग्राफिक्स है। तो चलिए अभी क्या करेंगे, अभी ये जो वीजीए है, देखिए ग्राफिक्स कार्ड आपने अगर खोल दिया तो आप जो मदरबोर्ड का सेक्शन है वीजीए का, उसमें आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास अगर एचडीएमआई है तो एचडीएमआई लगाइए, आपके पास अगर वीजीए है तो वीजीए में लगा दीजिए। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया। अभी हमको क्या करना है, अभी पीसी को स्टार्ट करेंगे। चलिए, तो देखिए यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे हम लोगों को देखना है कि यहाँ पे लाइट आ रहा है कि नहीं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सब कुछ घूम रहा है, लेकिन यहाँ पे लाइट नहीं आ रहा है। कीबोर्ड तो सही से लगा हुआ है, देखिए कीबोर्ड सही से लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। डिस्प्ले यहाँ पे आप आपको दिखाए थे, देखिए यहाँ पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है।
तो दोस्तों अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हम लोगों को इसको ऑफ कर देते हैं। अभी हम लोगों को इसका जो एस एम पी एस है, power supply, switch mode power supply, power supply को हमको चेंज करके एक बार स्टार्ट करके देखना है, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि आपका पंखा वगैरह सब कुछ तो घूम रहा है, मतलब आपको लग रहा होगा कि आपका जो एस एम पी एस है, मतलब आपका जो पावर सप्लाई है वो सही से काम कर रहा है, लेकिन ये भी हो सकता है कि आपका जो पावर सप्लाई का आउटपुट वोल्टेज है जो बोर्ड को मिलना चाहिए, एक्यूरेट पावर मिलना चाहिए, वो पावर इसमें जा नहीं रहा है, तो उसके वजह से आपका सिस्टम जो है वो स्टार्ट नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो 24 वाला पिन है इसको खोल दूँगा। जितना भी मतलब हार्ड डिस्क वगैरह लगा हुआ है उसमें मैं अभी आ, कुछ छेड़खानी नहीं करेंगे। हमको ये कंफर्म होना है कि एस एम पी एस ख़राब है कि नहीं। तो इसके लिए आप ये वाला 4 पिन जो प्रोसेसर का पिन है, 4 पिन, ये वाला खोल लीजिए, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे केबल मैनेजमेंट मतलब क्या केबल सही से लगा हुआ है। तो आप अगर पूरा खोलने के बाद एस एम पी एस लगाने के बाद आपका अगर पीसी स्टार्ट नहीं होगा, मतलब एस एम पी एस का प्रॉब्लम अगर नहीं होगा, तो फिर से आपको दोबारा ये वाला चीज़ करना पड़ेगा। तो आप एक काम कर लीजिए, 24 वाला पिन और प्रोसेसर का जो 4 पिन है वो वाला खोल के एक बार बोर्ड को चेक कर लीजिए कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो मेरे पास नया वाला एस एम पी एस है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास नया वाला एस एम पी एस है, तो इस एस एम पी एस को हम यहाँ पे चलाएंगे और देखेंगे कि एस एम पी एस में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। और यहाँ पे सिर्फ 4 पिन लगा देंगे। देखिए लगा दिया। <clears throat> अभी केबल को, पावर केबल को यहाँ पे लगा देना है इस एस एम पी एस में। और चलिए अभी स्टार्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे पंखा चालू हो गया, स्टार्ट हो गया। अभी देखिए यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे लाइट आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं डिस्प्ले में भी डिस्प्ले आ चुका है दोस्तों। तो डिस्प्ले आ चुका है।
तो जैसे कि हम लोगों को एक सीख मिला कि एस एम पी एस मतलब एस एम पी एस का पंखा घूम रहा है, सी पी यू का पंखा घूम रहा है, यहाँ पे चैसिस फैन जो है वो भी घूम रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपका एस एम पी एस सही होगा, क्योंकि एस एम पी एस का जो आउटपुट वोल्टेज है जो मदरबोर्ड को मिलना चाहिए वो वाला वोल्टेज अगर सही से नहीं मिलेगा बोर्ड को तो बोर्ड स्टार्ट नहीं होगा दोस्तों। तो यही हो रहा था इस पीसी के साथ कि इसका एस एम पी एस वगैरह सब कुछ घूम रहा था, लेकिन आपका पीसी स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो आपको लग सकता है कि रैम का प्रॉब्लम है, आपका ग्राफिक्स कार्ड का प्रॉब्लम है, तो हो सकता है मे बी। तो आपको स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करना है, ना कि फटाक से आपको एस एम पी एस लगा देना है। तो स्टेप बाय स्टेप आप अगर चेक करेंगे तो आपको भी मतलब लॉजिक के साथ आपको दिखाई देगा कि कौन सा पार्ट्स ख़राब है और इसके वजह से मतलब आपका जो सीपीयू है वो घूम नहीं रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, अभी ग्राफिक्स कार्ड को लगाएंगे और ग्राफिक्स कार्ड लगा के उसका जो मॉनिटर का जो केबल है वो ग्राफिक्स कार्ड में लगा के एक बार चेक करेंगे। उसके बाद ही कंफर्म होगा कि ग्राफिक्स कार्ड के वजह से मतलब सिस्टम डाउन नहीं था। तो इसके वजह से भी हो सकता है दोस्तों, मतलब आपका ग्राफिक्स कार्ड अगर ख़राब हो चुका है तो इसके वजह से भी आपका जो सिस्टम है वो डाउन हो सकता है। मतलब हर टाइम होगा ये कंफर्म नहीं है, लेकिन कई कई बार मैंने देखा है कि एक्सटर्नल हार्डवेयर जो लगा होता है, मतलब आपका पीसीआई, पीसीआई स्लॉट में जो भी कार्ड वगैरह लगा हुआ है, तो वो वाला कार्ड अगर मतलब ख़राब हो चुका है तो पूरा पीसी को हैंग करके डाउन कर देता है, तो उसके वजह से भी मतलब कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होता। तो चलिए ये वाला ग्राफिक्स कार्ड को लगाते हैं और चेक करते हैं कि अभी भी मतलब डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं, मतलब एस एम पी एस का प्रॉब्लम कंफर्म करने के लिए। तो अभी तो कंफर्म हो चुका है, लेकिन फिर भी हम लोगों को कंफर्म करना है कि ग्राफिक्स कार्ड सही है कि नहीं। तो चलिए इसको ऑफ करते हैं पहले। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लग चुका है, ग्राफिक्स कार्ड लग चुका है। अभी हम वीजीओ को निकाल के ग्राफिक्स कार्ड में लगाएंगे। देखिए लगा दिया। अभी थोड़ा सा कैमरा को अभी चलिए इसको ऑन करके देखते हैं कि डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं। तो देखिए चैसिस चैसिस फैन अभी घूम नहीं रहा है क्योंकि वो वाला जो आ, मतलब पहले वाला एग्जिस्टिंग वाला एस एम पी एस था उसके साथ कनेक्टेड है, इसलिए पंखा भी नहीं घूम रहा है और यहाँ पे जो लाइट वगैरह जल रहा था वो भी नहीं जल रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा एक नया एस एम पी एस लगा के बोर्ड को रन किया है। तो देखिए यहाँ पे डिस्प्ले आ चुका है जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कन्फर्म हो चुका है कि इस पीसी में जो प्रॉब्लम था वो एस एम पी एस का ही था। तो एस एम पी एस के वजह से मतलब पीसी ऑन नहीं हो रहा था, तो हम लोगों को कन्फर्म हो चुका है। तो अभी हमको क्या करना है, ये वाला जो पुराना एस एम पी एस है जो ख़राब हो चुका है उस एस एम पी एस को निकालना है और नया वाला फिट कर देना है। तो ये वाला पीसी जो है आपका सही से चलने लगेगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप अगर स्टेप बाय स्टेप आप अगर ट्रबल शूट करके मतलब पीसी को देखोगे तो आपको बहुत ही आसानी से आपको जो प्रॉब्लम है वो पकड़ में आ जाएगा और बहुत ही कम टाइम में, मतलब देखिए अभी दस पंद्रह मिनट ही हुआ है तो मैंने क्या किया आप लोगों को दिखा भी दिया और इसका सॉल्यूशन भी हम लोगों को मिल चुका है। तो स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है, ना कि आपको फटाक से एस एम पी एस को ही चेक करना है। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करने के चेक अगर करेंगे तो आपका दो बेनिफिट है दोस्तों। आपका रैम में अगर रैश जम गया है तो वो भी आपने क्लीन कर दिए, मतलब चेकिंग के वजह से आप क्लीन कर दिए। आपका जो ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ था वो निकाल के आप री इंस्टॉल कर रहे हो तो वो, वो भी सही से काम करेगा और आपका जो एस एम पी एस है और एस एम पी एस भी आपको मतलब रिप्लेस हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों इसके बाद एक वीडियो आएगा जिसमें हम आपको दिखा देंगे। देखिए यहाँ पे जो केबल वगैरह है वो सही से मतलब अंदर से इंस्टॉल किया गया है, तो हमको कैसे करना है वो हम दूसरे एक वीडियो में आपको दिखा देंगे क्योंकि ये वाला वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। तो ये वाला एस एम पी एस हम लोगों को कैसे लगाना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कोई ऑप्शन वगैरह नहीं है कैसे लगाना है, कौन सा पार्ट्स खोलना है, तो कैसे खोलेंगे, कैसे एस एम पी एस को इंस्टॉल करेंगे वो दूसरे एक वीडियो में आपको दिखा देंगे। तो उसके लिए सब्सक्राइब करके रखिए, बेल बटन को ऑन करके रखिए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।